हेलो फ्रेंड्स मैं डॉक्टर ग्यासोदे नाज हम बात करेंगे कोबिट से होने वाले सीर दर्द के बारे में क्या आप जानते हैं कि कोरोना वाइरस से होने वाले सीर दर्द के कारण क्या है हम सभी जानते हैं कि कोरोना वाइरस का कोई एक खास लक्षण नहीं है बलकि इसके कई लक्षण हैं जिसमें बुकार, खासी, गले में खरास, नाक का बहना, सरीर में दर्द और ठकान सामिल है इसके अलावा ऐसे बहुत से लक्षण हैं जो अब कम दिखाई देते हैं लेकिन पहले और दूसरी लहर के दोरान प्रमुक लक्षणों में स्वाद वगंद ना होना और पेट से जुड़ी कुछ समस्या हैं लेकिन सिर्फ बात यहां पर आकर नहीं खत्म होती है ऐसे बहु भले ही समान है लेकिन आपके परिशानी को बढ़ाने का काम करता है तो आईए जानते हैं कि कैसे कोविट का सीर दर्थ बाकी सीर दर्थ से अलग होता है कैसा मौसूस होता है कोविट से होने वाला सीर दर्थ ऐसा माना गया है कि कोरोना वाइरस के कारण होने वाले सीर दर्द ठिक टेंसन से होने वाले सीर दर्द या फिर माईग्रेन की तरफ दिखाई देते हैं टेंसन से होने वाले सीर दर्द में जहां आपको ये लक्षण दिखाई देते हैं जैसे हलका या फिर मौसूस होने वाला सीर दर्द, अकड़न मौसूस होना, माते पर दबाव पड़ना, सीर के पीछे और गरदन के हिस्से में दर्द होना जैसे लक्षन सामिल है वहीं दूसरी तरफ माइग्रेन के कारण आपको होने वाले सीर दर्द के लक्षन में रूक रूक का तेज दर्द होना, सीर पर किसी चीज से मारने जैसा, सीर के एक हिस्से में तेज दर्द होना जैसा सामिल है आपको उल्टी और मतली जैसे परेसानी भी हो सकती है लक्षणों के गंभीरता पर ध्यान देने की जरूरत है कोबीट से सीर दर्द के लक्षण क्या है समाने से गंभीर दर्द होना सीर के दोनों हिस्से में दर्द होना सीर के दोनों हिस्से में दर्द समेत माथे में दर्द और आखों में भी दर्द होना अकडम रहना या फिर नस की धड़कन महसूस होना दर्द वाली दवाओं से भी ना होना कि लक्षणों के दिखाई देने पर टेस्ट कराना चाहिए अगर आपको हलके से लेकर समाने रूप से सीर दर्द हो रहा है तो इसका मतलब है कि कुछ भी हो सकता है सीर दर्द के साथ बुखार खासी गले में खरासनात का बहना सरीर में दर्द और ठकान रहने पर वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों तक सेर करें थैंक यू